कंफ्यूजन होती है रिलेटिव वेलोसिटी क्या होती है। चलिए समझते हैं फटाफट से कि रिलेटिव वेलोसिटी क्या होती है। सो, मान लीजिए कि एक व्हीकल इस तरह से मूव कर रही है, ये एक व्हीकल है, ठीक है, और ये मूव कर रही है और हमें इसकी स्पीड बतानी है। तो जो इसकी वेलोसिटी होगी इसकी अपनी, वो तो सिर्फ इसकी वेलोसिटी हुई, बट इसके साथ साथ क्या हो रही है, एक कार भी मूव कर रही है इस तरह से। इसके साथ साथ क्या एक कार भी इस तरह से मूव कर रही है, ठीक है, कार भी इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, व्हीकल भी इस डायरेक्शन में मूव कर रही है, बड़ी बस। सो, अगर हमें इस बस की वेलोसिटी बतानी है with respect to car, so उसको हम बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। सो जब भी हम कोई आ, किसी आ, एक ऑब्जेक्ट की वेलोसिटी किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, किसी एक बॉडी की वेलोसिटी दूसरे के रिस्पेक्ट में निकालते हैं, सो उसको हम बोलते हैं रिलेटिव वेलोसिटी। जैसे मान लीजिए इसी को मान लेते हैं ये ऑब्जेक्ट ए है, ये ऑब्जेक्ट बी है। सो जब ए और बी ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में मूव करते हैं तो जो रिलेटिव वेलोसिटी ऑफ ए होती है विद रिस्पेक्ट टू बी वो क्या होती है, V A minus V B, या फिर relative velocity of B with respect to A क्या हो जाएगी, V B minus V A. So always remember कि जब भी ऑब्जेक्ट सेम डायरेक्शन में मूव करेंगे सो जो रिलेटिव वेलोसिटी होगी वो सब्ट्रैक्ट हो जाती है, ठीक है, वेलोसिटी जो होती है वो सब्ट्रैक्ट हो जाती है। बट जब ऑब्जेक्ट अपोजिट डायरेक्शन मूव करते हैं तो रिलेटिव वेलोसिटी अगर हम ए की निकाल रहे हैं बी के रिस्पेक्ट में या फिर बी की निकाल रहे हैं ए के रिस्पेक्ट में, तो वो हमेशा क्या होगी, ऐड होगी। तो I think इतना क्लियर हो गया रिलेटिव वेलोसिटी के ऊपर। अगर वीडियो अच्छी लगी, इन्फॉर्मेटिव लगी है तो please like share and subscribe.